आजकल ट्रेडर्स की हमारे पास में बहुत सारी क्वेरीज आ रही हैं कि ट्रेड्स करने में हमें बहुत लॉस हो रहा है, मार्केट बहुत वोलाटाइल है और हम कैसे मार्केट को समझें कि अच्छे से trading कर पाएँ। हम ज़्यादा से ज़्यादा पैसा लूज़ नहीं करना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाना चाहते हैं, बट उसका उल्टा हो रहा है। तो आज मैं आपको 8 golden rules of trading के बारे में बताऊंगा। अगर आप ये golden rules अपनी trading स्टाइल में इम्प्लीमेंट कर लेते हैं तो आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है। अल्टीमेटली आप कम से कम लॉसेस से तो बच सकते हैं। इस गोल्डन रूल्स में पहले नंबर पे आता है plan your trade then trade your plan. इसका मतलब ये है कि अगर आपने कोई ट्रेड लेना है तो उसका पहले से प्लानिंग कर लें और जैसा आपने प्लान किया है वैसे ही आपको एग्जीक्यूट करना है। जैसे ही आप ट्रेड लेने वाले हों उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि बाई करना है कि सेल करना है, कहाँ पे Stop-Loss लगाना है, कहाँ पे टारगेट लगाना है। ये तीनों चीज़ें जब आपकी डिफाइन होंगी तभी आपको ट्रेड करना है। चौथा इम्पॉर्टेंट फैक्टर है यहाँ पे टाइम का, कि कितने समय के लिए कोई ट्रेड ले रहे हैं। तो ये चार चीज़ें आप ध्यान रखें और उसके बाद में ट्रेड लें। तो पहला रूल आप ध्यान रखेंगे हमेशा कि plan your trade then trade your plan. दूसरा रूल है फॉलो द ट्रेंड। हमेशा ट्रेंड को फॉलो करना है। अगर हायर हाई हायर लोज बन रहे हैं तो हमें बाई का ट्रेड लेना है, अगर लोअर हाई लोअर लोज बन रहे हैं तो हमें सेल का ट्रेड लेना है। जैसा भी ट्रेंड बोल रहा है उसी के फेवर में ट्रेड करना है, उसके अगेंस्ट में कभी ट्रेड नहीं करना है। जब ट्रेंड बदले तब आप उसके अगेंस्ट में जा सकते हैं। तीसरा golden rule, don't trade a trend on a very first day. मान लीजिए कि अगर कोई भी स्टॉक या कोई भी कमोडिटी या कोई भी करेंसी जिसमें भी आप ट्रेड करते हैं वो ट्रेंड रिवर्स करके पहले दिन तेज़ी में आई है या पहले दिन मंदी में आई है तो उसके अगेंस्ट में ट्रेड करने की आवश्यकता नहीं है, उसके साथ ही ट्रेड करें। अगर ट्रेंड रिवर्स हुआ है और मंदी से तेज़ी में आया है कोई स्टॉक तो आपको तेज़ी का ट्रेड लेना है। अगर उल्टा हुआ है, तेज़ी से मंदी में आया है तो आपको सेल का ट्रेड लेना है, आपको उसके अगेंस्ट में ट्रेड नहीं करना है। चौथा गोल्डन रूल, गैप अप और गैप डाउन का ध्यान रखना है। अगर गैप अप हुआ है तो आप सेल ट्रेड ना करें, बाय ट्रेड लें, अवॉइड करें सेल ट्रेड को। अगर आपके पैरामीटर में आ रहा है तो उस ट्रेड को अवॉइड कर सकते हैं। और इसी तरीके से अगर गैप डाउन हुआ है तो बाई ट्रेड को अवॉइड करना है। अगर आप गैप अप पे सेल करेंगे तो 95% चांसेस है कि आपका Stop-Loss हिट होगा। इसलिए आपको हमेशा ध्यान रखना है कि गैप अप पे बाई करना है और गैप डाउन पे सेल करना है। अगर आप बाई नहीं करना चाहते गैप अप पे या गैप डाउन पे सेल नहीं करना चाहते तो एटलीस्ट उल्टा तो मत करिए।
गैप अप पे सेल मत करिए और गैप डाउन पे बाई मत करिए। पांचवा गोल्डन रूल है रिस्क रिवॉर्ड। आपका रिस्क रिवॉर्ड अगर मैच कर रहा है, आपके Stop-Loss और टारगेट का वन इस टू टू का रेशियो या वन इस टू थ्री का रेशियो निकल रहा है, तभी वो ट्रेड लेना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपका Stop-Loss बड़ा है और आपका टारगेट छोटा है। ऐसे ट्रेड करने में आप हमेशा फंसी फील करेंगे और ये ट्रेड्स आपको कहीं ना कहीं नुकसान की तरफ ढकेलेंगे। ये ओवरऑल एक परसेप्शन बनाना है कि हमें जो भी ट्रेड्स लेने हैं वो हम एक ट्रेड का रिजल्ट नहीं देखेंगे, हम कई सारे ट्रेड्स का रिजल्ट देखेंगे। तो इसके बाद जो छठा रूल आता है वो यही बताता है कि टोटल जो रिस्क लेना है आपको वन परसेंट रिस्क लेना है आपकी टोटल कैपिटल का। अगर आप दस लाख से trading कर रहे हैं तो आपका एक ट्रेड में मैक्सिमम रिस्क मतलब मैक्सिमम Stop-Loss जो होना चाहिए वो दस हज़ार रुपये का होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होगा। ये risk management और मनी मैनेजमेंट का गोल्डन रूल है। सेवेंथ गोल्डन रूल है number of trades in a day. आप ये डिफाइन करें कि आप दो ट्रेड या तीन ट्रेड, जितने भी ट्रेड सही लेते हैं उसके बाद में आपको trading बंद कर देनी है, इससे ज़्यादा दिन भर में ट्रेड नहीं लेना है। अगर आपकी कैपेसिटी है कि आप पाँच सही ट्रेड लेते हैं तो छठा ट्रेड मत करिए। अगर आपकी कैपेसिटी है कि आप तीन ट्रेड सही लेते हैं तो चौथा ट्रेड मत करिए। तो आपने ये डिसाइड करना है कि अगर दिन भर में हमें तीन ट्रेड लेने हैं तो तीन से ज़्यादा नहीं लेने हैं। ये एक सातवां रूल है। उसके बाद last but not the least, limit of profit and loss in a day. अगर आप ये डिफाइन कर लेंगे सक्सेसफुली कि एक दिन में मैक्सिमम लॉस कितना लेना है और एक दिन में मैक्सिमम प्रॉफिट कितना लेना है, तो आपकी राह बहुत आसान हो जाएगी। और आप दो तीन महीने तो नहीं कह सकता, लेकिन हाँ एक, एक साल के अंदर आप प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हैं। तो ये आठ गोल्डन रूल्स हैं, मैं एक बार फिर से आपको रिपीट करता हूँ। ये आठ गोल्डन रूल्स आप हमेशा ध्यान रखिए, अपनी trading में अप्लाई कीजिए तो आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हैं। पहला गोल्डन रूल है plan your trade then trade your plan. दूसरा गोल्डन रूल है फॉलो द ट्रेंड. तीसरा गोल्डन रूल है don't fade the trend on a very first day. चौथा गोल्डन रूल है गैप अप पे सेल नहीं करना है और गैप डाउन पे बाई नहीं करना है। पांचवा गोल्ड रूल है रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करना है, वन इस टू टू या वन इस टू थ्री का रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करना है। एक रुपये के Stop-Loss पे तीन रुपये का टारगेट या दो रुपये का टारगेट होना चाहिए। छठा गोल्डन रूल है आपके टोटल कैपिटल का एक परसेंट से ज़्यादा का Stop-Loss नहीं होना चाहिए एक पर्टिकुलर ट्रेड पे, इससे ज़्यादा रिस्क आप नहीं ले सकते एक पर्टिकुलर ट्रेड पे। सातवां गोल्डन रूल है कि आपको नंबर ऑफ ट्रेड्स डिफाइन करने एक दिन में मैक्सिमम नंबर ऑफ ट्रेड्स कितने लेने हैं। आठवां और इम्पॉर्टेंट गोल्डन रूल ये है कि आपको एक लिमिट ब्रैकेट में काम करना पड़ेगा, लिमिट बनानी पड़ेगी लॉस के लिए भी और प्रॉफिट के लिए भी, कि आप एक दिन में कितना प्रॉफिट और कितना लॉस ले सकते हैं, उससे ज़्यादा ब्रीच नहीं होना चाहिए। तो इन गोल्डन रूल्स को याद रखिए और अपना trading का सफ़र आसान बनाइए। हम रेगुलर बेसिस पे फाइनेंशियल अवेयरनेस के बारे में वीडियोस डालते रहते हैं। हमारी वीडियो यूट्यूब पे हर बुधवार और शनिवार को अपलोड होती है। आप प्लीज़ जाके उनको देखिए, उनको चेक करिए। Thanks for watching. Till then, invest wise, watch it rise.